नमस्कार दोस्तों, Target Seeker में आप सभी का स्वागत है। आइए आज हम आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण प्रश्नों के समागम के साथ में आए हैं, जिसमें जीके, जीएस और करंट अफेयर्स और हिंदी के साथ में अनेक महत्वपूर्ण प्रश्न हैं। और देखना है कि इसमें कैसे प्रश्न पूछे जाते हैं जो परीक्षा के लिए बहुत महत्वपूर्ण हैं। ठीक है, तो देखिए इसमें जो पहला प्रश्न है उसे देखने से पहले आपके लिए एक महत्वपूर्ण सूचना है कि आपको वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है, जिससे अगर आप वीडियो को स्किप कर देते हैं तो क्या होता है कि जो कुछ बातें हम लिख के नहीं बता पाते हैं उन्हें ओरली मुख से बता देते हैं, और यदि आप स्किप कर देते हो तो वो आपसे छूट जाएंगी। तो इसलिए आपको स्किप नहीं करना है। बहुत महत्वपूर्ण बातें हम मुख से ही बता देते हैं, कुछ बातों को लिख नहीं पाते हैं इसलिए। तो देखते हैं हमारा पहला प्रश्न क्या बताया गया है कि बेर, जो बेरीनाग झील है यह किस राज्य में स्थित है? जम्मू कश्मीर में, राजस्थान में, उत्तराखंड में या उड़ीसा में? बताइए किस राज्य में बेरीनाग झील स्थित है, बताइए कहाँ पर स्थित है? तो देखिए राजस्थान में कौन-कौन सी झीलें हैं। राजस्थान की झीलों को अगर देखें तो उसमें है राजसमंद, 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 ठीक है, राजसमंद, जयसमंद, जयसमंद, ठीक है, राजसमंद, जयसमंद, सांभर, ठीक है, सांभर झील, सांभर झील भी वहीं पर स्थित है। कहाँ पर? राजस्थान में। और है आपका पिछोला झील है, पिछोला, पिछोला झील है, फतेह सागर है, फतेह सागर, ठीक है, फतेह, फतेह सागर कहाँ पर है ये? राजस्थान के अंदर। और देखते हैं उत्तराखंड में कौन-कौन सी हैं। उत्तराखंड के बारे में अगर देखना हो तो उसको भी देख लीजिए। आपके उत्तराखंड में कौन-कौन सी झीलें हैं? जितनी भी ताल वाली झीलें हैं जिनके पीछे ताल शब्द लगा हुआ है, उन झीलों को हम कहाँ पर देखते हैं? सभी ज़्यादातर उत्तराखंड में हैं। जैसे नैनीताल है आपका, नैनीताल, ठीक है, नैनीताल। और आपका जो सात ताल है, सात ताल, सात ताल कहाँ पर है? ये सभी उत्तराखंड में हैं। उसके अलावा राकस ताल, राकस ताल, राकस ताल, ठीक है, राकस ताल, देवताल, देवताल, ठीक है, नौकुचिया ताल, नौकुचिया ताल, नौकुचिया ताल, खुरपा ताल, खुरपा ताल, ठीक है। इस प्रकार से और भी जितनी भी झीलें हैं जिनमें ताल लगा होगा वो कहाँ से संबंधित होंगी? उत्तराखंड से, ठीक है। अगर उड़ीसा में देखें तो उड़ीसा की एक महत्वपूर्ण झील है, वो कौन सी झील है? वो है चिल्का झील, चिल्का, ठीक है, चिल्का झील। तो आप जम्मू कश्मीर से संबंधित देखें, जम्मू कश्मीर से संबंधित में कौन कौन सी हैं? जम्मू कश्मीर से संबंधित हैं आपकी जितनी भी नाग नागिन वाली झीलें हैं, नाग यानी जिनके पीछे नाग लगा होगा वो सभी जम्मू कश्मीर से संबंधित हैं ज़्यादातर। तो जैसे आप देखें अनंतनाग है, अनंतनाग, अनंतनाग, ठीक है, नागिन झील, नागिन, नागिन झील, ठीक है। और अन्य जो ताल हैं जैसे और भी देखें, जैसे शेष, शेषनाग, शेषनाग, ठीक है, डल वुलर, ये तो आप जानते ही हैं, डल झील, वुलर झील, वुलर, वुलर झील, ठीक है। तो जितनी भी नाग से संबंधित हैं उनको आप कहाँ पर रखोगे? उन्हें रखोगे जम्मू कश्मीर के अंतर्गत। तो बेरी नाग में भी नाग लगा हुआ है, ठीक है। तो इस प्रकार इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? वो है जम्मू कश्मीर। आइए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। हमारा अगला प्रश्न क्या कह रहा है? इसमें कहा गया है कि जो संविधान निर्मात्री सभा थी उसमें प्रांतीय संविधान समिति का अध्यक्ष कौन था? प्रांतीय संविधान समिति का अध्यक्ष डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, सरदार वल्लभ भाई पटेल या राजेंद्र प्रसाद जो जवाहरलाल नेहरू थे। ये आपको बताना है कि कौन इसका सही उत्तर में भरा जाएगा। बताइए कौन है इसका सही उत्तर। तो देखिए भीमराव अंबेडकर जो थे, भीमराव अंबेडकर प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे। प्रारूप, प्रारूप समिति के, प्रारूप समिति के, ठीक है, प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? भीमराव अंबेडकर। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो थे वो संचालन समिति के थे, संचालन समिति, समिति, ठीक है, संचालन समिति, संचालन समिति के अध्यक्ष कौन थे? आपके डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। और जवाहरलाल नेहरू जो थे वो संघ संविधान समिति, संघ संविधान समिति, संविधान समिति, ठीक है। तो इस प्रकार इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो क्या है? सरदार वल्लभ भाई पटेल। जो प्रांतीय संविधान समिति थी जिसके अंतर्गत अनेक जो रियासतें थी आपकी, जो जो रियासतें इकट्ठी करके भारत का एक रूप प्रदान किया था सरदार वल्लभ भाई पटेल ने, उसी के अंतर्गत किया था। क्योंकि जो प्रांतीय राजा थे, रजवाड़े थे, उन सबको इकट्ठा किया था इन्होंने और उन सबको एक करके भारत का एक अनोखा ऐसा अखंड भारत का नक्शा तैयार किया जो सभी विभिन्न भाषाओं, विभिन्न वर्गों, विभिन्न प्रकार के संप्रदायों को एक करने का कार्य करता है। तो इस प्रकार इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? सरदार वल्लभ भाई पटेल। आइए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। हमारा अगला प्रश्न क्या कह रहा है कि जो कनिष्क थे उनके शासनकाल में किस बौद्ध संगीति का आयोजन किया गया था? पहली, दूसरी, तीसरी या चौथी, कौन सी बौद्ध संगीति का आयोजन किया गया था आपको ये बताना है। तो बताइए कौन सी बौद्ध संगीति का आयोजन किया गया था इनके शासनकाल में, बताइए।
तो देखिए जो पहली हुई थी वो हुई थी आपकी चार सौ तिरासी में, चार सौ, चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में, ईसा पूर्व में। कब हुई थी? चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में। तो वो कब हुई थी? चार सौ तिरासी में अजातशत्रु उस समय पर राजा थे। और ये कहाँ पर हुई थी? राजगृह में। कहाँ पर? राजगृह में, राजगृह में, ठीक है, राजगृह में हुई थी। और इसके अध्यक्ष कौन बने थे? वो बने थे आपके महाकश्यप, महा, महाकश्यप, महाकश्यप इसके अध्यक्ष बने थे। तो ये पहली के अंतर्गत हो गया। और दूसरी के, दूसरे कम, कब कौन बने थे उसे देख लीजिए। आपकी दूसरी जो संगीति हुई थी उस, उसका आयोजन कब किया गया था? तीन सौ तिरासी में, तीन सौ, तीन सौ तिरासी में, तीन सौ तिरासी में। पहली कब हुई थी? चार सौ तिरासी में, ठीक है, चार सौ तिरासी, तीन सौ तिरासी। और ये तीसरी हुई थी, ये कब हुई थी? दो सौ इक्यावन में, दो सौ इक्यावन में। और जो चौथी हुई थी ये पहली सदी में, प्रथम सदी में, सदी या शताब्दी जो भी बोलें, ठीक है, सदी में। और इन्हें अगर देखें तो पहली के बारे में हमने बता ही दिया आपको। दूसरी के बारे में अगर देखें तो दूसरी किसके शासनकाल में हुई थी? ये हुई थी कालाशोक के में, कालाशोक, कालाशोक, ठीक है। और इसका आयोजन कहाँ पर हुआ था? वो हुआ था वैशाली में, वैशाली, वैशाली में। और अध्यक्ष कौन बने थे इसके, वो आपको कमेंट के माध्यम से बताना है, ठीक है। तीसरी देखते हैं, तीसरी हुई थी पाटलिपुत्र में। कहाँ हुई थी? पाटलिपुत्र में, पाटलिपुत्र में, पाटलिपुत्र में। तो इसके अध्यक्ष कौन बने थे? गोगलीपुत्र, ठीक है, गोगलीपुत्र इसके अध्यक्ष थे। और किसके शासनकाल में हुई थी ये, ये आपको कमेंट के माध्यम से बताना है, ठीक है। ये हुए थे अशोक, ठीक है, अशोक, अशोक जो राजा हुए थे उनके शासनकाल में ये तीसरी वाली हुई थी। चौथी कुंडलवन में हुई थी, कुंडलवन में, कहाँ पर? कुंडलवन, ठीक है, कुंडलवन में। और कनिष्क उस समय पर राजा थे। कौन थे? कनिष्क, कनिष्क उस समय पर राजा थे। और उस समय पर इसके अध्यक्ष कौन बने थे? वसुमित्र और अश्वघोष। वसुमित्र, वसुमित्र, ठीक है, अश्वघोष, अश्वघोष, ठीक है। आइए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं।
इसमें पूछा गया है कि दिलवाड़ा का जैन मंदिर किस राज्य में स्थित है? दिलवाड़ा का जैन मंदिर है मध्य प्रदेश में, राजस्थान में, महाराष्ट्र में या उत्तराखंड में? बताइए कहाँ पर स्थित है। तो ये इसमें बताना है कि जो देखिए पहले तो दिलवाड़ा का जो जैन मंदिर है ये जैन संप्रदाय से संबंधित है। किससे? जैन संप्रदाय से। और ये कहाँ पर स्थित है आपका? राजस्थान में। कहाँ पर? राजस्थान में स्थित है। और अगर आपसे पूछा जाए कि ये किस पर्वत पर है तो ये है माउंट आबू, माउंट आबू पर्वत पर, आबू पर्वत पर, माउंट आबू पर्वत पर है, ठीक है, राजस्थान में। और यदि इससे, इसके बारे में आपसे पूछा जाए कि इसका निर्माण किसने करवाया था, तो वो थे राजा भीम जो थे, उनका एक सामंत था, उसका नाम विमल था, तो उसने करवाया था। किसने? राजा भीम का जो सामंत था विमल, विमल नाम का जो सामंत था उसने बनवाया था। कौन था ये? सामंत, सामंत किसका? राजा भीम का, ठीक है। तो भीम प्रथम, कौन सा? राजा भीम प्रथम। आइए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। इसमें बताना है कि इनमें से कौन सा शब्द तड़ाग का सही पर्यायवाची है? सरोज, सरोवर, कृपाण या दामिनी। इनमें से बताइए कौन सा सही उत्तर है। तो देखिए तड़ाग का अर्थ क्या होता है? तड़ाग का अर्थ होता है तालाब, तालाब, ठीक है, क्या होता है? तालाब। और तालाब के इनमें से कौन से पर्यायवाची हैं उन्हें अगर देखें तो एक एक करके इनका अर्थ देखते हैं पहले। तो सरोज का अर्थ क्या होता है? सरोज का अर्थ होता है कमल, ठीक है। सर माने जल या नीर और उसमें उत्पन्न, ठीक है, कौन होता है? कमल, सरोज। कृपाण का अर्थ क्या होता है? तलवार, तलवार, ठीक है। दामिनी का अर्थ होता है बिजली, विद्युत, ठीक है, बिजली, विद्युत, क्षण प्रवाह, ठीक है, इस प्रकार से। बचा हुआ ऑप्शन सरोवर, यही इसका सही उत्तर है। सरोवर माने तालाब। आइए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। हमारा अगला प्रश्न क्या कह रहा है? इनमें से कौन सा एक मोटे अनाज की श्रेणी में नहीं आता? नहीं आता, ये आपको बताना है कौन सा नहीं आता। जौ है, मक्का है, बाजरा है या गेहूँ है? तो बताइए इनमें से कौन सा इसका सही उत्तर है, बताइए जल्दी से। तो देखिए मोटे अनाज के अंतर्गत कौन-कौन आता है पहले इसको जान लीजिए। मोटे अनाज के अंतर्गत आते हैं आपके जौ, मक्का, राई, रागी, ठीक है। जो, अ, मोटे अनाज होते हैं इनमें पोषक तत्व तो अधिक मात्रा में पाए जाते हैं। तो अन्य भी जैसे चना है आपका, और सवा होता है, रागी होती है, ठीक है, कोदो है, मक्का है, इस प्रकार ये जो जितने भी बताए गए हैं, ज्वार, बाजरा आदि, जिन्हें नॉर्मली इंसान पहले खाते थे लेकिन आजकल कम खाते हैं। आजकल कौन किस अनाज को खाना पसंद करते हैं अधिक? गेहूं को। तो गेहूं मोटे अनाज के अंतर्गत नहीं आता। यही इस प्रश्न का सही उत्तर है। आइए अगले प्रश्न की तरफ।